सेर उडारिया की बात करें तो शो में तो आपने देखा कि फते और तेजो के रिष्टे को मंजूरी मिल चुकी है सब बड़े खुशें यहां तेजो फते के भी खुशी का कोई ठिकाना नहीं है यहां पर होली का सेलिब्रेशन जम कर हो रहा है लेकिन यहां पर आपको बताते चले कि इस पूरे मामले में इस पूरे सीक्वेंस में कोई एक बंदा है जो असली मास्टर माइंड है जो कि तेज और फते को दूर करना चाहता है लेकिन वो दिखान नहीं रहा है जिस तरीके से प्रोमो दिखाया गया है उस प्रोमो में ऐसा लग रहा है कि जैस्मीन फिर से नेगेटिव आवतार में आ चुकी है लेकिन कहीं न कहीं अंगत के उपर भी शक्की सुई जा रही है तो कौन है असली खिलारी जो खेल रहा है खेल आपको बता दे कि अपकमिंग अपिसोड में धमाकेदार ट्विस्ट आपको देखने को मिलेगा जो तेजो और फते को दूर करने के लिए अब इन दोनों में से कोई एक बड़ा कदम उठाएगा जैस्मीन अभी तक तो तेजो और फते की भलाई चाह रही थी लेकिन जिस तरीके से प्रोमो कोड दिखाय अब ही नहीं सुधरी है लेकिन वहीं दूसरी और अंगत जैस्मीन के पीछे पड़ा हुआ है और अंगत जैस्मीन का असली सच लाना चाह रहा है लेकिन अंगत भी तेजो और फते को देखकर खुश नहीं है देखना दिलचस्प होता है कि भाई क्या है शो में आने वाला ट्विस्ट और कौन है असली खिलारी वल बहुत जल सामने आ जाएगा ये सब कुछ विलहाल के लिए बस इतना ही मनीशा सिनाक रिपोर्ट वेब 23 नियूज